नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Hemant Soren सहित पांच के खिलाफ चार्जशीट दाखिल, ईडी ने 1200 पेज के चैट भी सौंपे। प्रवर्तन निदेशालय ने मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और विनोद सिंह सहित पांच के खिलाफ शनिवार को पीएमएलए के विशेष न्यायाधीश की अदालत में आरोप पत्र दायर किया है। इन दोनों के अलावा बड़गाई अंचल के राजस्व कर्मचारी भानु प्रताप प्रसाद, हिलेरियस कच्छप और जमीन के कागजी मालिक राजकुमार पाहन के खिलाफ भी आरोप पत्र दायर किया गया है। इन सभी पर मनी लॉन्ड्रिंग मामले में हेमंत सोरेन की मदद करने का आरोप है। ईडी ने आरोप पत्र के साथ साक्ष्य के जुड़े दस्तावेज भी अदालत को सौंपे हैं। इसमें 1200 पेज से ज्यादा के व्हाट्सएप चैट और अन्य दस्तावेज शामिल हैं। ईडी की टीम बक्से में दस्तावेज लेकर आई थी। बता दें, हेमंत सोरेन को मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में 31 जनवरी की रात 10 बजे गिरफ्तार किया गया था। ईडी ने इसी मामले में हेमंत सोरेन के बाद भानु प्रताप प्रसाद को भी गिरफ्तार किया। हालांकि वह जमीन घोटाले के एक दूसरे मामले में पहले से जेल में था। इधर ईडी ने बड़गाई की 8.45 एकड़ जमीन अस्थायी तौर पर जब्त कर ली है। रांची से चार धाम यात्रा पर निकली बस दुर्घटनाग्रस्त, दो की मौत। रांची के ठाकुर गांव थाना क्षेत्र से चार धाम की यात्रा पर जा रहे तीर्थयात्रियों से भरी बस में कोयला लदे ट्रक ने जोरदार टक्कर मार दी है। हादसे में बस चालक और एक एजेंट की मौत हो गई, छह यात्री भी घायल हो गए हैं। घटना शनिवार अहले पाँच बजे की है। बताया गया कि ठाकुर गांव से दो बसें शुक्रवार को रवाना हुई थी। बिहार के डेहरी ऑन सोन में पाली पुल के पास बस खराब हो गई। चालक और एजेंट उसे ठीक कर ही रहे थे। इसी बीच पीछे से आ रहे कोयला लदे ट्रक के चालक को झपकी आई और बस को अपनी चपेट में ले लिया। मृतकों में ठाकुर गांव का अशोक भगत उर्फ खेदन भगत और बस का चालक रांची निवासी बलेश्वर साहू बासठ वर्षीय शामिल है। अशोक पिछले 20 साल से तीर्थयात्रियों को भाड़े की बस से विभिन्न तीर्थ धामों की यात्रा पर ले जाने का काम करते थे। जानकारी के अनुसार इस बार दो बसें अयोध्या समेत चार धाम की यात्रा के लिए ठाकुर गांव से यात्रियों को लेकर रवाना हुई थी। नौवीं, दसवीं और बारहवीं के लिए क्लास एक अप्रैल से। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने नौवीं, दसवीं और बारहवीं में प्रोन्नत होकर आने वाले छात्र छात्राओं के लिए एक अप्रैल से उपस्थिति सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद के राज्य परियोजना निदेशक आदित्य रंजन ने सभी डीईओ, डीएससी को निर्देश दिया है कि एक अप्रैल से नौवीं, दसवीं और बारहवीं की क्लास सुनिश्चित कराए। आठवीं से ग्यारहवीं की कक्षा तक की वार्षिक परीक्षाएं संपन्न हो चुकी है। राज्य स्तर से स्कूलों के भ्रमण करने के दौरान यह पाया गया है कि स्कूलों में पर्याप्त शिक्षक रहते हुए भी नौवीं, दसवीं और बारहवीं के छात्र छात्राएं स्कूलों में अनुपस्थित पाए जाते हैं। शिक्षक बिना शैक्षणिक कार्य के स्कूलों में समय व्यतीत कर रहे हैं।
अरविंद केजरीवाल की पत्नी से मिली Kalpana Soren. जेल में बंद झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी Kalpana Soren दिल्ली पहुँची हैं। वह दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल से मुलाकात करने मुख्यमंत्री आवास गई। उनके साथ दिल्ली के मंत्री और आम आदमी पार्टी नेता सौरभ भारद्वाज भी हैं। गौरतलब है कि सीएम केजरीवाल ईडी की गिरफ्त में हैं। उन्हें कथित शराब घोटाले में गिरफ्तार किया गया है। वहीं हेमंत सोरेन को भी कथित जमीन घोटाला केस में अरेस्ट किया गया। सुनीता केजरीवाल और Kalpana Soren की मुलाकात का एक वीडियो भी सामने आया है। दोनों एक दूसरे से गले मिलते दिख रही हैं। सीएम केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद कल्पना ने सुनीता से फोन पर बातचीत भी की थी। उन्होंने तब कहा था कि एक साथी के रूप में मैं उनकी परेशानियों को समझ सकती हूँ। बता दें, मुलाकात के बाद Kalpana Soren ने कहा, जो घटना झारखंड में दो महीने पहले हुई थी वही सेम घटना दिल्ली में भी हुई है। मेरे पति को भी जेल भेजा गया, यहाँ अरविंद सर को भी जेल भेजा गया है। जो स्थिति झारखंड में है वही अब यहाँ हो गई है। मैं सुनीता मैम से मिलने और उनका दुख दर्द बांटने आई थी। धनबाद में अवैध हथियार बेचने वाले मां बेटे गिरफ्तार। लोकसभा चुनाव से पहले धनबाद की पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। मुंगेर से अवैध हथियार लाकर धनबाद में बेचने वाले दो लोगों को गिरफ्तार किया गया। इनके पास से दो कंट्री मेड पिस्टल यानी देसी पिस्टल, मैगजीन और चौदह गोलियाँ बरामद हुई है। धनबाद के एसएसपी हरदीप पी जनार्दन ने शनिवार को यह जानकारी दी है। उन्होंने बताया है कि लोकसभा चुनाव को भयमुक्त तथा शांतिपूर्ण वातावरण और निष्पक्ष तरीके से संपन्न कराने के लिए जिला प्रशासन कृत संकल्पित है। इसके लिए एसएसपी ने अवैध हथियार की खरीद बिक्री एवं गैर कानूनी उपयोग पर रोक लगाने के लिए एसडीपीओ निरसा के नेतृत्व में एसआईटी का गठन किया। एसआईटी में निरसा के थाना प्रभारी, गोविंदपुर थाना प्रभारी व गल्फबाड़ी ओपी प्रभारी को शामिल किया गया। टीम ने 50 साल की एक महिला और उसके बेटे को अवैध हथियार के साथ हिरासत में लिया है। लातेहार से पाँच लाख का इनामी नक्सली गिरफ्तार। लातेहार में पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। झारखंड में अपनी आखिरी सांस गिन रहा भाकपा माओवादी का सदस्य नेशनल भुइयां को गिरफ्तार कर लिया गया। उस पर पाँच लाख रुपए का इनाम था। उसके खिलाफ जिले के विभिन्न थानों में ग्यारह मामले भी दर्ज हैं। पुलिस अधीक्षक अंजनी अंजन ने शनिवार को प्रेस वार्ता में यह जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि नागेश्वर गांझू उर्फ नेशनल भुइयां को मिर्चैया जंगल से धर दबोचा गया है। लातेहार के पुलिस अधीक्षक ने मामले की पूरी जानकारी लेते हुए कहा है कि हमें गुप्त सूचना मिली थी कि भाकपा माओवादी की रीजनल कमेटी के सदस्य छोटू खरवार का दस्ता लोहरगड्ढा व मिर्चैया जंगल में भ्रमणशील है। ये सभी लोकसभा चुनाव में सुरक्षा बलों को नुकसान पहुंचाने के लिए प्लानिंग कर रहे थे। इसी सूचना के आधार पर बरवाडीह एसडीपीओ वेंकटेशन प्रसाद के नेतृत्व में छापेमारी दल का गठन किया गया।
झारखंड के 325 स्कूलों को मिलेगी सीबीएसई की मान्यता। झारखंड के 325 सरकारी आदर्श विद्यालयों को सीबीएसई की मान्यता दिलाई जाएगी। इन स्कूलों को मुख्यमंत्री स्कूल ऑफ एक्सीलेंस की तर्ज पर विकसित किया जा रहा है। सीबीएसई की मान्यता के लिए सभी स्कूलों को रजिस्ट्रेशन करना होगा। स्कूल 30 अप्रैल तक रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूरी करेंगे। इन स्कूलों में 2025-26 शैक्षणिक सत्र से सीबीएसई की मान्यता दिलाई जानी है। इसके लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने सभी जिलों को निर्देश भी भेज दिया है। शिक्षा विभाग ने जिलों को निर्देश दिया है कि पहले चरण में सीबीएसई के सरस पोर्टल पर सभी 325 स्कूलों का रजिस्ट्रेशन किया जाना है। रजिस्ट्रेशन के बाद सभी स्कूल केवाईसी किया जाना है। केवाईसी पूरा होने के बाद स्कूल का राज्य स्तर से रजिस्ट्रेशन शुल्क जमा किया जाएगा। सीबीएसई की संबद्धता के लिए कई प्रमाण पत्र भी उपलब्ध कराए जाने हैं। झारखंड के निजी स्कूलों की मनमानी, चार हजार में मिल रही नर्सरी की किताबें। राजधानी रांची के निजी स्कूलों की मनमानी के कारण अभिभावकों को किताब कॉपी खरीदने में मोटी रकम खर्च करनी पड़ रही है। नर्सरी की किताब और कॉपी जहां चार हजार रुपये में दिए जा रहे हैं, वहीं कक्षा आठवीं तक की किताब और कॉपी पर पचासी सौ रुपये से अधिक खर्च करनी पड़ रही है। बता दें, अभिभावकों का कहना है कि सीबीएसई स्कूल एनसीईआरटी की किताब की जगह निजी प्रकाशकों की किताब ही चलाते हैं। इसकी वजह है कमीशन। प्रकाशकों से लेकर किताब विक्रेताओं तक सभी से कमीशन पहले ही फिक्स हो जाता है। स्कूलों को जनवरी से ही ऑफर मिलने लगते हैं। जिन किताबों पर ज़्यादा कमीशन मिलता है उसी को कोर्स में शामिल किया जाता है। बता दें, कक्षा एक से आठ तक का कोर्स में सीबीएसई स्कूल निजी प्रकाशक की हिंदी, गणित, विज्ञान के विषय के अलावा general knowledge, computer, arts and craft, moral science की किताबें भी शामिल कर निजी प्रकाशक और किताब विक्रेताओं से लाखों रुपए का कमीशन ले रहे हैं। कोडरमा से लोकसभा चुनाव लड़ेंगे विनोद सिंह। झारखंड में एक और पार्टी ने लोकसभा चुनाव 2024 के लिए अपने उम्मीदवार की घोषणा कर दी है। भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बाद यह तीसरी पार्टी है जिसने अपने उम्मीदवार की घोषणा की है। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी लेनिनवादी भाकपा माले ने विनोद सिंह को कोडरमा लोकसभा सीट से अपना उम्मीदवार बनाया है। बता दें, झारखंड की राजधानी रांची के भाकपा माले कार्यालय में शनिवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में पार्टी के वरिष्ठ नेताओं ने इसकी घोषणा की है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में भाकपा माले के राज्य सचिव मनोज भक्त, पोलित ब्यूरो सदस्य जनार्दन प्रसाद और सेंट्रल कमेटी के सदस्य शुभेंदु सेन मौजूद थे। सोनारी में सुगर को मारकर भागा तेंदुआ। पूर्वी सिंहभूम के जिला मुख्यालय जमशेदपुर के कदमा के बायोडायवर्सिटी पार्क से निकलकर तेंदुआ सोनारी के नॉर्थ लेआउट में आने की सूचना से एक बार फिर से हड़कंप मच गया है। स्थानीय लोगों ने बताया है कि एक सुगर को मारने के बाद तेंदुआ भाग निकला है और करमेल स्कूल होकर निकल गया है। यह घटना रात करीब तीन से चार बजे की बताई जा रही है। वन विभाग की टीम सूचना मिलने के बाद पहुंची। इसके बाद वहां के मृत सुअर के सैंपल को कलेक्ट किया और फिर वहां पर पैरों के निशान और जानवर के कुछ बाल को कलेक्ट किया है। इसके बाद टीम उसे लेकर चली गई। इसकी जांच की जा रही है कि सही में तेंदुआ था या कुछ और।
चुनाव ड्यूटी से बचने के लिए कई कर्मचारी बना रहे बहाना। लोकसभा चुनाव को लेकर सरकारी कर्मियों व पदाधिकारियों के विभिन्न चुनावी कार्य के लिए लगभग तेरह हजार तीन सौ कर्मचारियों की ड्यूटी लगाई गई है। ड्यूटी लगते ही अधिकतर मतदान पदाधिकारियों की बीमारियां बाहर आने लगी है और वे अपनी पुरानी से लेकर आम बीमारियों का जिक्र करते हुए चुनावी ड्यूटी से मुक्त पाना चाहते हैं। कई तो ऐसे हैं जो कमर दर्द, गर्दन दर्द, मधुमेह के कारण ही चुनाव कार्य से मुक्ति चाहते हैं। कुछ तो सिर्फ बीमार होने का आवेदन दिए हैं, जिसमें कौन सी बीमारी का पता ही नहीं है। चुनाव ड्यूटी लगने के एक सप्ताह में ही कर्मियों के करीब 500 से अधिक आवेदन आए हैं। इसमें वे अपनी बीमारी की पीड़ा बताते हुए आराम करना चाहते हैं, जबकि इनमें से अधिकतर कर्मचारी अभी भी सरकारी ड्यूटी कर रहे हैं, लेकिन चुनावी कार्य में अधिक भाग दौड़ की बात बता रहे हैं। 500 से ज़्यादा बिल होने पर कट जाएगा कनेक्शन। झारखंड के लातेहार में बिजली बिल बकायेदारों को जागरूक करने के लिए विद्युत विभाग के कर्मियों द्वारा अभियान चलाया जा रहा है। इसी कड़ी में विभागीय कर्मियों द्वारा शहर से सटे कंचनगरी और आसपास के गांव टोलों में अभियान चलाया गया। अभियान में शामिल विभाग के शंकर प्रसाद, सुनील कुमार, मंटू कुमार, विकास कुमार, फणींद्र राय समेत अन्य लाइनमैन ने बताया है कि विभागीय पदाधिकारियों के निर्देश पर अभियान चलाया जा रहा है। अभियान के दौरान अवैध बिजली जलाने वालों के साथ पाँच हजार से अधिक बकाया रहने वाले विद्युत उपभोक्ताओं को बिजली बिल जमा करने के लिए प्रेरित किया जा रहा है। जो लोग इसकी उपेक्षा करेंगे उनका कनेक्शन विच्छेद कर दिया जाएगा। बताया कि इसके लिए वो लोग प्रखंड के सभी गांव मोहल्लों में अभियान चला रहे हैं। सरहुल पूजा की तैयारी, घरों में सरना झंडा लगाने का आह्वान। केंद्रीय सरना संघर्ष समिति की बैठक शनिवार को पिस्का मोड़ स्थित कार्यालय में हुई। अध्यक्षता समिति के अध्यक्ष शिवा कच्छप और संचालन संगीता गाड़ी ने किया। शिवा ने कहा कि सरहुल पूजा पारंपरिक व सांस्कृतिक रीति रिवाजों के साथ मनाया जाएगा। ग्यारह अप्रैल को मांदर नगाड़ों के साथ शोभा यात्रा निकाली जाएगी। मोर्चा ने सरहुल के दिन सभी सरना धर्मावलंबियों को घरों में सरना झंडा लगाने, शोभा यात्रा में सरना धर्मकोड की मांग के लिए तख्ती लेकर चलने, नशापान नहीं करने का आह्वान किया। अंत में सरहुल में तीन दिन राजकीय अवकाश व पूजा के दौरान सफाई व अन्य सुविधाएं देने की मांग की गई है। जमशेदपुर ज्योति हत्याकांड में ससुर ने दामाद पर कराया केस दर्ज। जमशेदपुर के Sonari Aastha hitech city western block निवासी ज्योति अग्रवाल उर्फ स्वीटी की हत्या के मामले में मृतका के पिता प्रेम अग्रवाल ने चांडिल थाना में दामाद व मृतका के पति रवि अग्रवाल के खिलाफ हत्या की प्राथमिकी दर्ज कराई है। प्रेम अग्रवाल ने साजिश के तहत बेटी ज्योति अग्रवाल उर्फ स्वीटी की हत्या कराने का आरोप अपने दामाद रवि अग्रवाल पर लगाया। मृतका ज्योति अग्रवाल के शव का पोस्टमार्टम के दौरान सिर से एक गोली निकला है। इस मामले में सरायकेला एसपी मनीष टोप्पो ने एसडीपीओ सुनील रजवार की अगुवाई में एसआईटी बनाया है।
पलामू में ऑनलाइन जुआ खेलने वाले गिरोह का भंडाफोड़। पलामू पुलिस ने ऑनलाइन जुआ खेलने के गिरोह का उद्भेदन किया है। यह मेदिनीनगर सदर थाना क्षेत्र अंतर्गत चियाकी स्थित राधिका निवास के पहले तल पर ऑनलाइन वेटिंग ऐप के माध्यम से लोगों को जुआ खिलाते थे। पुलिस ने गिरोह के तेरह सदस्यों को गिरफ्तार किया है। इसमें चतरा जिले के सिमरिया निवासी मुकेश कुमार, रांची के अरगोड़ा निवासी अनंत कुमार भी शामिल हैं। धन्यवाद।